मुंह में जुबान सब रखते हैं पर कमाल वो करते हैं जो अपनी जुबान को संभाल कर रखते हैं। देखिए एक दोहा कहा गया है कि बोली एक अमोल है जो कोई बोले जानी, ये तराजू तौल के तब मुख बाहर आनी। मतलब कोई भी चीज़ अगर आप बोलते हैं तो उसको सोच समझ के बोला कीजिए कि आप क्या बोल रहे हैं, और उसको बोलने के बाद मतलब जो शब्द आपके मुंह से निकल रहा है तो उसको बाहर निकलने के बाद समाज पे यानी कि सामने वाले पे क्या प्रभाव पड़ेगा उस पर। तो इसीलिए कहा गया है कि उतना ही बोलिए जितनी ज़रूरत हो। नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में करेंगे हम 25 नवंबर Current Affairs और आज के वीडियो में टोटल हम 12 मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs चर्चा करेंगे और साथ में इनसे जुड़े जितने भी स्पेशल फैक्ट हैं उन पर पूरी डिटेल में चर्चा करेंगे। और देखिए इस वीडियो क्लास में आपसे पांच क्वेश्चन पूछेंगे, तो आपको इन पांचों प्रश्नों के जवाब भी देना है, तो शुरू से लास्ट तक वीडियो में बने रहिए। और इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इसकी PDF फाइल भी डाउनलोड कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इस वीडियो के PDF के लिए मिल जाएगी। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन प्रेस करके वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के करंट प्रश्न को। देखिए आज के करंट प्रश्न का पहला प्रश्न है कि हाल ही में कोरोना के चलते पांचवां इंडिया इंटरनेशनल चेरी ब्लॉसम महोत्सव रद्द कर दिया गया। ये फेस्टिवल जो है ये हर साल किस राज्य में या फिर कहाँ पर आयोजित होता है? तो देखिए ये फेस्टिवल जो हर साल जो है मेघालय की राजधानी शिलांग में आयोजित होता है। ठीक है, अगर राज्य पूछे तो मेघालय और प्लेस पूछे एग्जैक्ट तो शिलांग। मेघालय की राजधानी शिलांग में हर साल क्या मनाया जाता है, जो आपका इंडिया इंटरनेशनल चेरी ब्लॉसम महोत्सव है। और इस साल जो पांचवा India international cherry cherry blossom महोत्सव था ये कैंसिल कर दिया गया। देखिए चेरी ब्लॉसम क्या होता है, ये बहुत ही खूबसूरत फूल होता है और सर्दी के मौसम शुरू होते ही ये गुलाबी रंग के चेरी ब्लॉसम के जो सुंदर फूल हैं ये आपको पूरे मेघालय में देखने को मिल सकते हैं। देखिए हर साल जो आपका ये चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल है, ठीक है, इसके दौरान शिलांग फिटनेस कला, फैशन शो, रॉक कंसर्ट सहित विभिन्न कार्यक्रमों का जो है इस महोत्सव में यानी कि India international cherry blossom festival में जो है इसका आयोजन होता है। तो ये सारी खास बात याद रखिएगा। और मेघालय के बारे में तीन चीज़ याद रखिएगा कि मेघालय के मुख्यमंत्री हैं वर्तमान में कॉनराड संगमा, राज्यपाल हैं सत्यपाल मलिक और मेघालय की राजधानी शिलांग है। दूसरा प्रश्न है कि उनसठवां राष्ट्रीय फार्मेसी सप्ताह यानी कि नेशनल फार्मेसी वीक कब मनाया गया? तो देखिए उनसठवां राष्ट्रीय फार्मेसी सप्ताह जो है ये 16 से 22 नवंबर 2020 तक मनाया गया है। और 2020 के उनसठवें राष्ट्रीय फार्मेसी सप्ताह का विषय है pharmacist front line health professionals. और इस राष्ट्रीय फार्मेसी सप्ताह को इंडियन फार्मास्यूटिकल एसोसिएशन के द्वारा हर साल नवंबर के तीसरे सप्ताह में मनाया जाता है। देखिए जो आपका इंडिया फार्मास्यूटिकल एसोसिएशन है इसके अध्यक्ष वर्तमान में टी वी नारायण और इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनतालीस में हुई थी। तो ये सारी खास बात याद रखिएगा। दो चीज़ें यहाँ पे आपको आपको सबसे पहले याद रखनी है कि जो आपका उनसठवां, देखिए क्रम याद रखिएगा, उनसठवां राष्ट्रीय फार्मेसी सप्ताह ये कब से कब तक मनाया गया, 16 से 22 नवंबर 2020 तक। और इसका थीम क्या रहा, इसका थीम थीम रहा pharmacist front line health professionals.
और तीसरा प्रश्न है कि पूर्वोत्तर का पहला गाय अस्पताल किस राज्य में बनाया गया? देखिए जितने भी इवेंट पहली बार होते हैं, फर्स्ट इवेंट फर्स्ट अपॉइंटमेंट, ये सारी चीज़ें एग्जाम में निश्चित रूप से पूछी जाती हैं। तो हम बात कर रहे हैं पूर्वोत्तर के पहले गाय अस्पताल की। ये बिहारी में असम में खोला गया है और इस अस्पताल को असम के डिब्रूगढ़ में बनाया गया है और इसको नाम दिया गया है सुरभि आरोग्यशाला अस्पताल। और इसे जो है असम में श्री गोपाल गौशाला के द्वारा सत्रह लाख रुपए की लागत से बनाया गया है। और देखिए जो आपका ये अस्पताल है जिसका नाम है सुरभि आरोग्यशाला अस्पताल, ये जो है 30 किलोमीटर के दायरे में अपनी सेवाएं देगा और इस आश्रय घर में कुल तीन सौ अड़सठ गाय वर्तमान में मौजूद हैं। तो याद रखिएगा कि पूर्वोत्तर का जो पहला गाय अस्पताल है ये असम के डिब्रूगढ़ में स्थापित किया गया है और असम के मुख्यमंत्री हैं सर्बानंद सोनोवाल, राज्यपाल हैं प्रोफेसर जगदीश मुखी। चौथा प्रश्न है कि वर्ष 2020 के एपेक शिखर सम्मेलन की मेजबानी किस देश ने की? तो देखिए 2020 का जो आपका एपेक शिखर सम्मेलन है इसकी मेजबानी की गई मलेशिया के द्वारा और एपेक का पूरा नाम है एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कोऑपरेशन। और देखिए 2020 का जो आपका ये एपेक शिखर सम्मेलन था जो कि हाल ही में मलेशिया में आयोजित हुआ, इसका थीम यानी कि विषय था optimising human potential towards a resilient future of shared prosperity pivot priority और प्रोग्रेस। ठीक है, तो इसको नोट कर लीजिएगा। और देखिए ये जब ये दूसरा मौका था कि जब जो है जो आपका ये एपेक शिखर सम्मेलन है ये मलेशिया में आयोजित हुआ था। देखिए पहली बार मलेशिया में उन्नीस सौ अंठानवे में जो है एपेक शिखर सम्मेलन आयोजित हुआ था, यानी कि मलेशिया ने इसकी मेजबानी की थी और अब जाके 2020 में मलेशिया ने मेजबानी की है इस एपेक शिखर सम्मेलन की। देखिए जो आपका एपेक है इसके बारे में थोड़ा सा हम जान लेते हैं, ये कहाँ पर स्थित है इसका मुख्यालय। देखिए एपेक का पूरा नाम रखिएगा एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कोऑपरेशन, मुख्यालय इसका सिंगापुर में है। इसकी स्थापना नवंबर 1989 में की गई थी, राजधानी है कुआलालंपुर में। और जो आपका एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कोऑपरेशन है इसकी मुद्रा है मलेशियाई रिंगिट। और देखिए इस सम्मेलन में क्या क्या खास बातें रही ये भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए ये पहला मौका था जब सभी 21 एपेक इकोनॉमिक लीडर्स जो है ये कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण वर्चुअल बैठक में शामिल हुए थे, यानी कि ये बैठक वर्चुअली आयोजित की गई थी। और देखिए जो आपका एपेक 2020 था इस समिट का जब समापन हुआ तो ये एपेक पुत्रजया विजन 2040 को अपनाने और 2020 कुआलालंपुर घोषणा के साथ हुआ। देखिए जो आपका ये पुत्रजया विजन 2040 है ये क्या चीज़ है, ये एग्जाम में पूछा जाएगा। देखिए जो आपका पुत्रजया विजन 2040 है ये एक नया 20 वर्षीय विकास कार्यक्रम है जो कि मौजूदा बोगर लक्ष्यों की जगह लेगा, जिस पर उन्नीस सौ चौरानवे में एपेक में मुक्त और खुले व्यापार और निवेश के लिए नेताओं द्वारा सहमति व्यक्त की गई थी। तो इस पेज का स्क्रीनशॉट लेके आराम से इसको नोट कर लीजिएगा। और पांचवा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री तरुण गोगोई का 23 नवंबर 2020 को निधन हो गया? तो देखिए 23 नवंबर 2020 को निधन हुआ है असम के पूर्व मुख्यमंत्री तरुण गोगोई का। देखिए तरुण गोगोई के नाम से एक रिकॉर्ड है, ये जो है असम के सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहने वाले व्यक्ति हैं। देखिए जो आपके रंज ये आपके तरुण गोगोई है, ठीक है, तरुण गोगोई साल 2001 से 2016 तक असम के मुख्यमंत्री रहे। तो ये ड्यूरेशन भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, याद रखिएगा।
असम के पूर्व मुख्यमंत्री तरुण गोगोई जो है ये 2001 से 2016 तक असम के मुख्यमंत्री रहे, यानी कि 15 सालों तक। देखिए जबकि तरुण गोगोई हैं, इन्होंने कांग्रेस को लगातार तीन विधानसभा चुनाव में जीत दिलाई थी और असम के सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहने का रिकॉर्ड इन्हीं के नाम पे है। और इनके बारे में एक खास बात और है, देखिए ये छः बार जो है ये लोकसभा के लिए चुने गए, तो ये बहुत बड़ी बात है कि छः बार लोकसभा के लिए चुना जाना। और देखिए ये साल 1971 से साल 1985 तक तीन बार असम के जोरहट से जो है सांसद रहे और उसके बाद साल उन्नीस सौ इक्यानवे से छियानवे और साल उन्नीस सौ अंठानवे से दो हज़ार दो के दौरान ये असम के कालीबोर से सांसद रहे। तो जिस जितनी भी इन्फॉर्मेशन मैं आपको देता हूँ बहुत सेलेक्टिव होते हैं और एक एक लाइन चुनिंदा होते हैं, एक एक लाइन से प्रश्न एग्जाम में बन सकता है, तो इसलिए मैं आपको डिटेल में बताता हूँ तो आपको एग्जाम में आपको सारे प्रश्न मिल जाए, तो नोट करते रहिएगा सारे चीज़ों को, ठीक है। और देखिए जो आपका ईयरली Current Affair का PDF है ये तैयार हो रहा है और जल्दी ही ये मैं आपको अवेलेबल करा दूंगा इस महीने के समाप्ति तक, ताकि आपके अगले महीने में जितने भी एग्जाम हैं आप उसको पढ़ के जाएँ और आराम से सारे क्वेश्चन हल कर लें। छठा प्रश्न है कि किस देश ने मुक्त आकाश निगरानी संधि से औपचारिक रूप से खुद को हटा लिया है? तो देखिए अभी हाल ही में अमेरिका ने घोषणा की है कि ये मुक्त आकाश निगरानी संधि से खुद को हटाएगा। और आपको बता दूं ये संधि क्या चीज़ है। देखिए आपका ये मुक्त आकाश निगरानी संधि है, तो इस संधि को साल 2002 में लागू किया गया था और इस संधि के मुताबिक 30 से अधिक देशों को एक दूसरे के क्षेत्र में हथियारों के बिना निगरानी उड़ानों की अनुमति है। देखिए अमेरिका के एक राष्ट्रपति थे जिनका नाम था डी आइजनहावर। इन्होंने पहली बार जुलाई 1955 में ये प्रस्ताव दिया था कि अमेरिका और तात्कालिक सोवियत संघ जो है ये एक दूसरे के क्षेत्र में हवाई टोही उड़ानों की अनुमति दें, और मास्को ने इसे पहले प्रस्ताव को आविष्कार मतलब अस्वीकार कर दिया था, यानी कि उस समय मास्को ने जो है कहा कि नहीं हम इसको नहीं मानेंगे। लेकिन उसके बाद जब जॉर्ज एच डब्ल्यू बुश जो है ये अमेरिका के राष्ट्रपति बने, तब इन्होंने मई 1989 में जो है फिर ये प्रस्ताव दिया और उसके बाद जनवरी 2002 में ये संधि आपकी हो गई, जिसका नाम क्या था, मुक्त आकाश निगरानी संधि। और उसकी विशेषता क्या थी? इसकी विशेषता ये थी कि इस संधि में शामिल होने वाले जितने भी देश हैं ये एक दूसरे के क्षेत्र में जो है बिना हथियारों के निगरानी उड़ान जो है ये कर सकते हैं, यानी कि वो देख सकते हैं कि इनके देश में क्या हो रहा है, लेकिन बिना हथियार के। सातवां प्रश्न है कि किस राज्य सरकार ने महा आवास योजना नाम का एक नया ग्रामीण आवास परियोजना शुरू किया है? तो देखिए ये राज्य आपका महाराष्ट्र है, जिसने अभी हाल ही में महा आवास योजना नाम के एक नए ग्रामीण आवास परियोजना को शुरू किया है। और देखिए इस योजना के अंतर्गत महाराष्ट्र के ग्रामीण इलाकों में आने वाले 100 दिनों में 8.82 लाख घर बनवाए जाएंगे और ये 100 दिन जो है ये 20 नवंबर 2020 से 28 फरवरी 2021 तक होंगे। देखिए जो आपका ये महा आवास योजना ग्रामीण है, इसका संचालन जो है ये किया जाएगा महाराष्ट्र के ग्रामीण विकास विभाग के द्वारा। और महाराष्ट्र की बात कर लेते हैं, देखिए महाराष्ट्र के राज्यपाल हैं भगत सिंह कोश्यारी, कैपिटल यहाँ की मुंबई है, चीफ मिनिस्टर हैं उद्धव ठाकरे।
आठवां प्रश्न है कि कौन सा बैंक दुनिया का पहला ऐसा बैंक बन गया है जिसके आधिकारिक ट्विटर हैंडल पर फॉलोअर्स की संख्या 10 लाख के पार पहुंच गई है? तो देखिए ये बैंक आपका है भारतीय रिजर्व बैंक। इसने भी हाल ही में जो है एक नया कीर्तिमान बनाया है। इसके ट्विटर हैंडल पर जो फॉलोअर्स हैं इसकी संख्या कितनी हो गई है? 10 लाख से अधिक। और देखिए ये उपलब्धि हासिल करने वाला रिजर्व बैंक दुनिया का पहला बैंक बन गया है जिसके पास सबसे अधिक फॉलोअर हैं ट्विटर पे। और इस मामले में मैक्सिको का केंद्रीय बैंक दूसरे स्थान पर है, यानी कि ट्विटर पर फॉलोअर्स के मामले में मैक्सिको का केंद्रीय बैंक दूसरे स्थान पर है। और ट्विटर पर इसके फॉलोअर्स की संख्या है 7.74 लाख। बैंक ऑफ इंडोनेशिया 7.57 लाख फॉलोअर्स का तीसरे स्थान पर है। फेडरल रिजर्व जो है ये चौथे स्थान पर है और यूरोपीय केंद्रीय बैंक जो है ये आपका पाँचवें स्थान पर है ट्विटर पर फॉलोअर्स के मामले में। तो भारतीय रिजर्व बैंक ये 10 लाख के पार अपने फॉलोअर्स को ट्विटर पर पहुंचाने वाला दुनिया का पहला बैंक बन गया है। ये एक रिकॉर्ड है भारत के लिए और सम्मान की बात भी है कि भारत के केंद्रीय बैंक को इतना ज़्यादा ट्विटर पर फॉलो किया जा रहा है। देखिए जो आपका भारतीय रिजर्व बैंक है यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, इसके गवर्नर हैं वर्तमान में शक्तिकांत दास। अब एग्जाम में पूछा गया था कि ये किस क्रम के गवर्नर हैं, तो 25वें गवर्नर हैं शक्तिकांत दास। और देखिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो इसकी स्थापना हुई थी ब्रिटिश राज में 1 अप्रैल 1935 को, और जब इसकी स्थापना हुई थी तो उस समय इसका मुख्यालय कोलकाता में था और वर्तमान में इसका मुख्यालय मुंबई में स्थित है। और नौवां प्रश्न है कि किस देश ने चंद्रमा से लूनार रॉक्स के नमूने लाने के लिए नवंबर 2020 के अंत तक चंद्रमा पर एक मानव रहित अंतरिक्ष यान भेजने की घोषणा की है? तो देखिए ये देश आपका चीन है। देखिए पृथ्वी का जो उपग्रह चंद्रमा है तो इस पर लूनार रॉक्स यानी कि चट्टान स्थित है और इसी का सैंपल लाएगा ये आपका मानव रहित अंतरिक्ष यान। देखिए इस अंत, मानव रहित अंतरिक्ष यान का नाम है चांग ई फाइव प्रोब, ठीक है। तो ये जो है भेजा जाएगा इस महीने के अंत तक। और चांग ई फाइव प्रोब जो आपका है, ठीक है, तो इसका नाम चंद्रमा की प्राचीन चीनी देवी के नाम पर रखा गया है। और ऐसी सामग्री ये एकत्रित करेगा चंद्रमा पर जाकर, जो कि वैज्ञानिकों को चंद्रमा की उत्पत्ति एवं निर्माण के बारे में समझने में अधिक मदद करेगा। तो इसको नोट कर लीजिएगा। और दसवां प्रश्न है कि केंद्र सरकार ने किस एप्लीकेशन का अंतर्राष्ट्रीय संस्करण पेश करने की घोषणा की है? तो देखिए केंद्र सरकार ने हाल ही में एक एप्लीकेशन है उमंग ऐप, इसका एक अंतर्राष्ट्रीय संस्करण पेश करने की घोषणा की है। अब हमारे जो विदेशों में रह रहे इमिग्रेंट्स हैं वो इसको इंस्टॉल कर सकते हैं और इसका यूज कर सकते हैं। कैसे करेंगे? देखिए जो आपका उमंग ऐप का ये अंतर्राष्ट्रीय संस्करण है तो ये जो है विदेश जाने वाले भारतीय पर्यटकों, प्रवासी भारतीयों और भारतीय अंतर्राष्ट्रीय छात्रों के लिए उपयोगी होगा। और जो आपका उमंग है इसका पूरा नाम है unified mobile application for new age governance app, ठीक है। तो इसका फुल फॉर्म याद रखिएगा उमंग, उमंग ऐप का, ये एग्जाम में पूछा जा सकता है। देखिए जो आपका उमंग ऐप है ये भारत सरकार की एकीकृत बहुभाषी, बहुमाध्यम और बहु सेवाएं देने वाली मोबाइल एप्लीकेशन है।
और ये जो है केंद्र सरकार और राज्य सरकारों के विभिन्न विभागों और सेवाओं तक लोगों को आसान पहुंच जो है ये सुनिश्चित कराएगी। ग्यारहवां प्रश्न कि हाल ही में अमेरिका के निर्वाचित राष्ट्रपति जिनका नाम है जो बाइडेन, इन्होंने क्लाइमेट चेंज की जिम्मेदारी के लिए किसको अपॉइंट किया है? तो देखिए अभी हाल ही में जो आपके जो बाइडेन, देखिए इन्होंने अपने मंत्रिमंडल का गठन कर लिया है और इन्होंने भी हाल ही में जॉन कैरी को एक नया जिम्मेदारी दिया है। यहाँ पे इनकी फोटो दिख रही है जॉन कैरी की, इनको जो है क्लाइमेट चेंज की जिम्मेदारी दी है अमेरिका में। देखिए जॉन कैरी जो है ये पूर्व अमेरिका के विदेश मंत्री भी रह चुके हैं और पेरिस क्लाइमेट चेंज एग्रीमेंट को लागू करवाने में इनकी बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका रही थी। और बारहवां प्रश्न की हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक ने किस बैंक पर धन के भुगतान और ऋण संबंधी लेन देन करने पर छः महीने का बैन लगा दिया है? तो देखिए बैंक आपका है मंता अर्बन कोऑपरेटिव बैंक, इसका नाम बहुत कम लोगों ने सुना होगा। देखिए जो आपका ये मंता अर्बन कोऑपरेटिव बैंक है ये महाराष्ट्र के जालना जिले के जालना जिले में स्थित है और इस पर जो है धन के भुगतान और ऋण संबंधी लेन देन पर अभी हाल ही में सिक्स मंथ का यानी कि छः महीने का बैन लगा है। देखिए ये बैंक बंद हो चुका है और इसीलिए आरबीआई ने एसपी इसके ऊपर निर्देश जारी किया है कि ये सत्रह नवंबर 2020 को बंद होने के बाद अब ये टोटल छः महीने के लिए जो है आप अपना भुगतान वगैरह जो है इसका प्रोसेस है इसको बंद करेगा। यानी कि ये बैंक बंद कब हुआ था? सत्रह नवंबर 2020 को, और इसलिए रिजर्व बैंक ने कहा कि ये अपने पैसे का भुगतान वगैरह नहीं करेगा, जितना माल पानी पड़ा है वो बैंक में ही पड़ा रहेगा। तो ये थे आपके आज के सभी महत्वपूर्ण Current Affairs. और अब हम बात करेंगे आज के सभी क्वेश्चन अपडेट पे। देखिए आज के क्वेश्चन अपडेट का पहला प्रश्न आपके लिए कि हाल ही में उत्तराखंड के किस जिले में भारत का पहला मॉस गार्डन स्थापित किया गया, बताइए। देखिए उत्तराखंड में ही बनाया गया था भारत का पहला लाइकेन पार्क भी, और ये सभी अपडेट मैं आपको देते रहूँगा। देखिए Monthly Current Affairs का जो हमारा PDF होता है, वीडियो होता है, बहुत ही खास होता है, तो पूरा वीडियो देखा करिए और PDF वगैरह डाउनलोड करके उसको पढ़ लिया कीजिए। दूसरा प्रश्न आपके लिए कि हाल ही में किस स्थान पर भारत, सिंगापुर और थाईलैंड के बीच त्रिपक्षीय समुद्री अभ्यास सिटमैक्स 2020 का दूसरा संस्करण आयोजित किया गया, बताइए। और तीसरा प्रश्न कि हाल ही में किस अंतरिक्ष एजेंसी ने यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी के साथ मिलकर जो है कोपरनिकस सेंटिनल सिक्स माइकल फ्रीलिच उपग्रह को लॉन्च किया है, बताइए। चौथा है कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में डेब्यू करने की उम्र क्या निर्धारित की है, उत्तर बताइए। और पांचवा कि निम्न में से किस देश को 2023 में होने वाली जी ट्वेंटी देशों की बैठक की अध्यक्षता प्रदान की गई, बताइए। तो इसी के साथ आज के Current Affairs समाप्त होता है। कल फिर मिलेंगे। कल के Current Affairs वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। तो इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।